Hello and welcome back. और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Supervised learning के बारे में। प्रीवियस वीडियो के अंदर जो है मैंने आपको Machine Learning Techniques के तीनों टाइप्स के बारे में ब्रीफली एक्सप्लेन किया था कि तीन टाइप्स जो होते हैं हमारे supervised learning, unsupervised learning and reinforcement learning. और इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि Supervised learning जो है टास्क ड्रिवन होती है। अब आज की इस वीडियो में हम Supervised learning को कम्प्लीटली डिटेल में डिस्कस करेंगे और उसके हर एक पॉइंट्स को जो है बिल्कुल अच्छे से समझेंगे ताकि आपको Supervised learning का कॉन्सेप्ट जो है वो कम्प्लीटली क्लियर हो जाए। तो Supervised learning जो है बेसिकली आपका एक कंप्यूटर प्रोग्राम होता है जो कि ट्रेन किया जाता है लेबल डेटा सेट पे। अब डेटा सेट आप सभी को पता है कि जो भी डेटा जिससे हम मशीन को ट्रेन करते हैं उसको हम डेटा सेट बोलते हैं। बट यहाँ पे टर्म है लेबल्ड डेटा सेट। अब लेबल्ड डेटा सेट का मीनिंग है जिस डेटा सेट के अंदर इनपुट और आउटपुट दोनों प्रोवाइडेड हो उसे हम बोलते हैं लेबल्ड डेटा सेट। अब इस लेबल डेटा सेट की हेल्प से जो है हम हमारे कंप्यूटर प्रोग्राम को या हम बोल सकते हैं हमारी Machine Learning एल्गोरिदम को ट्रेन करते हैं। अब ये जो हमारा लेबल डेटा सेट होता है इसके अंदर जो है इनपुट डेटा होता है और उसी के साथ साथ उस इनपुट डेटा का कॉरस्पॉन्डिंग आउटपुट डेटा भी रहता है और इसी को जो है हम मैप कर देते हैं, मैप करते हैं हम इनपुट डेटा को आउटपुट डेटा के साथ। अब यहाँ पे इनपुट डेटा को जो है हम टेक्निकल टर्म्स में फीचर्स और प्रेडिक्टर्स भी बोलते हैं और हम आउटपुट डेटा को लेबल और टारगेट वेरिएबल भी बोलते हैं। अब इन फ्यूचर जितने भी हम इस सीरीज़ के अंदर हमारी एल्गोरिदम डिस्कस करेंगे वहाँ पे हर जगह पे इनपुट डेटा या फिर आउटपुट डेटा मैं नहीं प्रोनाउंस करूँगा, वहाँ पे जो हम टेक्निकल टर्म्स में बात करेंगे, इसलिए जो है फीचर्स और प्रेडिक्टर्स इनपुट डेटा के नाम से मैं प्रोनाउंस करूँगा और लेबल और टारगेट वेरिएबल को मैं आउटपुट डेटा के नाम से वहाँ पे प्रोनाउंस करूँगा। और जब हमारी मशीन उस इनपुट और आउटपुट डेटा को मैपिंग करने के बाद ट्रेन हो जाती है तो वो जो है हमारी मशीन हमारे लिए आउटपुट को प्रिडिक्ट कर सकती है फॉर न्यू इनपुट डेटा। अब यानी कि जब हमने हमारी मशीन को ट्रेन कर दिया और तब हम ट्रेनिंग के बाद जब हम टेस्टिंग फेज में होंगे तो अगर हम कोई नया इनपुट डेटा देते हैं तो हमारी मशीन जो है, हमारा कंप्यूटर जो है वो प्रिडिक्ट कर देगा उसका आउटपुट। और हमारा Supervised learning का टारगेट ही क्या है कि हमें आउटपुट प्रिडिक्ट कराना है। तो ये बात मैंने आपको मेरी प्रीवियस वीडियो में भी कही थी, जहाँ पे भी Supervised learning आएगी उसका सिंपल सा मीनिंग है प्रिडिक्टिव मॉडल, हमें वहाँ पे उससे कुछ प्रिडिक्ट कराना है। अब नेक्स्ट इसके अंदर यहाँ पे एक लेमैन लैंग्वेज में example दिया गया है, it is like having a teacher और guide who helps you to learn.
अब जैसे एक टीचर एक स्टूडेंट को या फिर एक गाइड जो है एक कैंडिडेट को हेल्प करता है सीखने में, इसी तरीके से Supervised learning का जो ट्रेनिंग डेटा होता है वो जो है यहाँ पे प्रेडिक्शन के लिए जो है एक तरीके से टीचर का काम करता है, गाइड का काम करता है, जो कि इन फ्यूचर जब भी हम नया इनपुट डेटा हमारी मशीन को प्रोवाइड करेंगे तो जो उसने ट्रेनिंग डेटा से सीखा है वो उस डेटा के अकॉर्डिंग हमें आउटपुट प्रोवाइड कर सके। इसी तरीके से जैसे हमारा नॉर्मल टीचर और स्टूडेंट का रिलेशन होता है कि टीचर अगर कोई कुछ क्वेश्चंस, कुछ टर्म्स अगर स्टूडेंट को सिखाता है तो वो इन फ्यूचर आने वाली टर्म्स को जो है स्टूडेंट हैंडल कर सकता है और उनका आउटपुट प्रिडिक्ट कर सकता है या फिर उनका आंसर वो प्रिडिक्ट कर सकता है। तो ये जो है Supervised learning का बेसिक कॉन्सेप्ट था, ब्रीफ कॉन्सेप्ट था जो कि यूज़ किया जाता है। अब इसको एक example की हेल्प से समझते हैं ताकि Supervised learning का जो कॉन्सेप्ट है आपको कंप्लीटली क्लियर हो जाए। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक example लिया है। लेफ्ट साइड के अंदर जो है हमारा इनपुट रो डेटा है, जहाँ पे जो है एप्पल की कुछ इमेजेस जो है अवेलेबल है और यहाँ पे नीचे मेंशन है कि ये जो है हमारा एप्पल है। इसी को बोलते हैं लेबल डेटा सेट। अब इसके अंदर हमारी इनपुट जो है वो इमेजेस हैं एप्पल की और आउटपुट है हमारा इसका कीवर्ड एप्पल की, ये जो है एप्पल है। अब इस इनपुट रो डेटा पे जो है हमारा सुपरवाइजर या फिर हम बोल सकते हैं Machine Learning इंजीनियर अपने डेटा सेट से जो है मशीन को ट्रेन करेगा और डिजायर्ड आउटपुट भी जो है उसको प्रोवाइड करेगा। अब ट्रेनिंग डेटा सेट में दोनों चीज़ थी, इनपुट भी और आउटपुट भी। तो यहाँ पे इनपुट प्रोवाइड किया गया एप्पल की इमेजेस और आउटपुट यहाँ पे प्रोवाइड किया गया कि वो एप्पल है, यानी एक नेम उसको एब्रीवेट कर दिया कि आउटपुट हमारा एप्पल है। अब उस डेटा सेट को जब हमारी एल्गोरिदम में इम्प्लीमेंट किया गया, जब हमारी मॉडल की ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाती है, उसके बाद जब हम ट्रेनिंग के बाद टेस्टिंग फेज में आते हैं यहाँ पे, तो उसके अंदर अब देखिए हमारी मशीन को जो है एक नया इनपुट दिया गया जिसके अंदर एक ग्रीन कलर का एप्पल जो है उसको प्रोवाइड किया गया। अब मशीन ने जो है डिटेक्ट कर दिया इट इज़ एन एप्पल, यानी हमें जो डिजायर्ड आउटपुट था वो हमारा मिल गया। अब आप ध्यान से देखिए तो इस प्रोसेस के अंदर, इस पूरे प्रोसेस के अंदर सिंपली दो चीज़ें हुई हैं। जो हमने ट्रेनिंग डेटा सेट प्रोवाइड किया था, ट्रेनिंग लेबल डेटा सेट, जिसके अंदर इनपुट और आउटपुट दोनों थे एप्पल के। अब हमारी मशीन ने जो है इस एप्पल की इमेज के जो है क्लासिफिकेशन की, इस एप्पल की इमेज के अंदर से पैटर्न एक्सट्रैक्ट आउट करे, पैटर्न जो है अंडरलाई करे और उस बेसिस पे जो है इसने इस ग्रीन कलर के एप्पल की इमेजेस का भी जो है हमें आउटपुट एप्पल प्रोवाइड किया। बिकॉज यहाँ पे ये कलर से आइडेंटिफाई नहीं करेगा। हमने पहले भी कहा था कि हमारी जितनी भी एल्गोरिदम्स हैं Machine Learning की वो हमारी पैटर्न्स को आइडेंटिफाई करती है। तो यहाँ पे जब इस ग्रीन कलर के एप्पल के पैटर्न को आइडेंटिफाई किया गया और उसे पता चला कि ये सिमिलर पैटर्न का है, तो इसने हमें आउटपुट प्रेडिक्ट कर दिया इट इज़ एन एप्पल. तो इस तरीके से जो है हमारा कंप्लीट Supervised learning का प्रोसेस जो है वर्क करता है।
और नेक्स्ट वीडियो के अंदर जो है अब हम डिटेल में जो है अनसुपरवाइज लर्निंग को डिस्कस करेंगे। Thank you.